नमस्कार में प्रिये रंजन और आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं जीओ फाइनेंशियल स्टॉक के बारे में इस स्टॉक में इस समय देखेंगे तो 3% के आसपास के तेजी देखने को मिला है और मुझे ऐसा लगता है कि यहां से एक ट्रेंड रिवर्सल इस इसी क्लोजिंग सपोर्ट के उपर ही दिखी है तो आगे के क्या टेक्निकल ट्रेंड दिखेंगे कौन से लेविल को आपको ध्यान पर रखने चाहिए सभी पॉइंट को फाइंड आउट करें तो एपिसोड में लास तक बने रहें प्रेमियम टेलिग्राम को जोईन कर लें जो की बिल्कुल फ्री है और डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहेंगे तो एकाउंट आपेंड कर लें जिससे आपको एक्टिफ टेडिंग कम्निटी लर्निंग ग्रूप में जोड दिया जाएगा इसी प्राइस पे कंसोलिडेट के बाद ब्रेक्डाउन हुआ यही देखें एकाउंट और डिस्क्रिफ्शन के लिंक से चाहें तो एकाउंट ओपेंड कर लेंगे इस समय जो इसे स्टॉक में डिलिवरी रही है वो मोर दें सब conception की रहाए हैं स्टिनिविवरी काफी बेटर रहे हैं टेकनिकल टेंड देखेंगे तो ठेकनिकल प्रेंड ही जो है अगर इस stock के chart को देखे इस से पहले देखेंगे तो आज की volume तो अभी नहीं आई है लेकिन दो दिन से volume जो है थोड़ा बहुत higher volume दिख रहा था और higher volume के साथ stock में accumulation दिखे है आज इसके chart को देखें तो technically क्या पाएंगे हमने आपको last time भी कहा था कि इस समय अगर technically इस stock को price out करते दिख रहा है यह जो level देखेंगे दो सो चोबीस से लेकर के दो सो चोटीस टूटीफोर टूटीफोर एक मेजर सप्लाइज जोन है चुकि यह दिमर्जर के थूद लीश्ट हुआ था बहुत सारे लोग हैं जिनके पास already 131 के share हैं तो यहां selling आते दिख सकता है लेकि 34 के level को breakout करने दें जहां से आपको 262, 340 और 500 तक के potential level easily दिख सकता है